जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है आप सब बहुत अच्छे से होंगे। दोस्तों आइए इस वीडियो में हम एक बार फिर से महा मैराथन क्लास में all important questions of RMLU B Ed second year paper two को हम देखते हैं। सबसे पहले पॉइंट समझते हैं कि किस पॉइंट से आपके क्वेश्चंस आते हैं और कैसे प्रश्न पूछे जाते हैं, उसके आंसर्स भी देखेंगे दोस्तों। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। पहले क्वेश्चन देख लें, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस किसमें से आपके प्रश्न आएंगे, ठीक है। मापन, आकलन और मूल्यांकन 101% आपको प्रश्न पूछना है। अब प्रश्न कुछ भी पूछ सकता है कि मापन किसे कहते हैं, आकलन किसे कहते हैं, मूल्यांकन किसे कहते हैं, या फिर मापन, आकलन, मूल्यांकन में अंतर पूछ सकता है, या कभी-कभी किसी दो में अंतर पूछ देता है। आएगा 101% सवाल आएगा। इसके अलावा इनके जो प्रकार हैं, सतत एवं व्यापक मूल्यांकन, संरचनात्मक एवं योगात्मक मूल्यांकन। अगर इंग्लिश में बात करें तो मेजरमेंट, असेसमेंट और evaluations, comprehensive and continuous evaluations, और यहाँ पे संरचनात्मक और योगात्मक मतलब समेटिव और फॉर्मेटिव इवैल्यूएशंस। तो इस प्रकार से ये क्वेश्चंस आपको 101% आना ही आना है, ठीक है। चलिए ये हो गई बात मापन, आकलन, मूल्यांकन की। क्रियात्मक अनुसंधान, क्रियात्मक अनुसंधान का अर्थ, परिभाषा, क्षेत्र, सोपान तथा महत्व को हम देखेंगे इस वीडियो में, प्रश्न पूछे जाएंगे। और आपसे पूछता है कि क्रियात्मक अनुसंधान के प्रस्ताव या क्रियात्मक अनुसंधान पर एक रिपोर्ट तैयार करिए। आपसे ये भी सवाल पूछता है कि आपके विद्यालय में शिक्षण विषय से संबंधित एक समस्या पर क्रियात्मक अनुसंधान प्रस्ताव तैयार करिए, या फिर आपके विद्यालय से संबंधित एक समस्या पर क्रियात्मक अनुसंधान, अ, रिपोर्ट तैयार करिए। तो ये हो गया आपसे इससे प्रश्न। इसके अलावा जो आपके प्रश्न है दोस्तों, इंपॉर्टेंट परीक्षण टेस्ट के बारे में पूछता है कि मानकीकृत या प्रमाणीकृत या इंग्लिश में इसको स्टैंडर्डाइज्ड टेस्ट कहते हैं, ये क्या होता है। मानव निर्मित या अध्यापक निर्मित परीक्षण, इसके बारे में पूछा जाता है। और निदानात्मक परीक्षण तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है दोस्तों, डायग्नोस्टिक टेस्ट, इसके बारे में भी सवाल आपसे पूछा जाता है, जिसको हम इस वीडियो में देखेंगे। चलिए परीक्षा प्रणाली से संबंधित सवाल पूछे जाते हैं, जैसे सेमेस्टर परीक्षा क्या होता है, ग्रेडिंग परीक्षा क्या होता है, वस्तुनिष्ठ मतलब ऑब्जेक्टिव टेस्ट किसे कहते हैं, और निबंधनात्मक मतलब एसे टाइप टेस्ट किसे कहते हैं, इससे संबंधित भी आपसे सवाल पूछे जाते हैं। चलिए और लास्ट पॉइंट दोस्तों, आपसे कुछ न्यूमेरिकल पूछे जाते हैं, मैथ्स के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। जैसे एक तालिका दी जाएगी और उस तालिका से आपको माध्य, माध्यिका, मध्यमान, सहसंबंध गुणांक या मानक विचलन ज्ञात करना होगा। अगर आप मैथ के अच्छे विद्यार्थी हैं, मैथ में आपको इंटरेस्ट है, तो आप ये, ये निकालिएगा, या फिर आप ये कर सकते हैं, उसके अथवा में प्रश्न दिया जाएगा कि निम्न में से क्या समझते हैं आप, वर्णन करिए। जैसे आप कुछ भी पूछ सकते हैं, माध्य, माध्यिका, मध्यमान के अर्थ पूछ ले, या फिर सहसंबंध गुणांक किसे कहते हैं ये पूछ लिया जाए, मानक विचलन, चतुर्थांश विचलन या केंद्रीय केंद्रीय प्रवृत्ति माप से आप क्या समझते हैं। तो ये प्रश्न आपसे शब्दों में थियरी पूछता है, तो या तो आप न्यूमेरिकल करिए या तो थियरी करिए। इस वीडियो में हम न्यूमेरिकल नहीं देख पाएंगे क्योंकि खुद न्यूमेरिकल खुद में एक बड़ा टॉपिक है, तो हम न्यूमेरिकल नहीं देख पाएंगे, हम थियरी को देखेंगे इस वीडियो में।
इसके अलावा दोस्तों सांख्यिकी किसे कहते हैं, इसके अर्थ, परिभाषा, इसका महत्व क्या है और डेटा से आप क्या समझते हैं। तो ये हो गए ओवरऑल प्रश्न जो कि आपसे इससे 80 परसेंट, आप यकीन मानिए 80 परसेंट से ज़्यादा आपके इससे प्रश्न आपको एग्जाम्स में आ जाएंगे और इन सब का हम आंसर इस वीडियो में देखने वाले हैं। तो क्या कहते हैं आप, चलें वीडियो को शुरू करें। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों पहले हम सबसे पहले बात करेंगे मापन, आकलन और मूल्यांकन की। किताबी लैंग्वेज नहीं, आसान से भाषा में समझ जाइए। जैसे मान लीजिए कि कोई बच्चा है या कोई बच्ची है, मैं एक एग्जांपल देता हूँ। नेहा ने अपना एंट्रेंस एग्ज़ाम दिया तो नेहा को 100 में 70 अंक प्राप्त हुए, ठीक है। अब 100 में 70 अंक, सबसे पहले तो नेहा एक हमारे ग्रुप की बहुत एक्टिव मेंबर हैं, उनकी तबीयत थोड़ी सी ठीक नहीं है, तो मेरी तरफ से आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं नेहा। तो चलिए 100 में उन्होंने 70 अंक प्राप्त किए। अब 70 अंक प्राप्त किए बीएड के एंट्रेंस एग्जाम्स में, तो आपने यहाँ पे 70 अंक क्या किया, आपने संख्यात्मक मान बता दिया, आपने उनके पढ़ाई को अंकों में मान बता दिया। तो जब हम किसी वस्तु का अंकात्मक रूप देते हैं, जब हम किसी वस्तु या प्रक्रिया का अंकात्मक रूप या संख्यात्मक मान बताते हैं तो वो मापन कहलाता है। और जब हम ये बताएंगे कि 100 में 70 अंक प्राप्त करने के बाद नेहा प्रथम श्रेणी से उत्तीर्ण हुई, तो अब आपने यहाँ क्या किया, यहाँ पे प्राप्त अंकों का अर्थ बता दिया, ठीक है। तो जब हम केवल किसी वस्तु या प्रक्रिया का अंकात्मक रूप बताते हैं तो वो मापन कहलाता है, और जब हम प्राप्त अंकों के अंकात्मक रूप का अर्थ निकालते हैं, ठीक है, तो वह प्रक्रिया आकलन कहलाती है। और आपने बताया कि 70 नंबर पाकर वो प्रथम श्रेणी से उत्तीर्ण हुई तथा उनका स्टेट रैंक 25 है। आपने उनका रैंक बता दिया, उनको कक्षा में स्थान बता दिया, तो आपने अर्थ निकालने के बाद क्या किया दोस्तों, उनका मूल्यांकन कर दिया, उनके प्राप्त अंकों का मूल्य निर्धारित कर दिया, आपने वैल्यू बता दी। तो जब आप वैल्यू बताते हैं तो वो इवैल्यूएशन हो जाता है, जब आपका मूल्य बताते हैं तो वो मूल्यांकन होता है। अब समझ जाइए, जब हम किसी वस्तु का अंकात्मक रूप देते हैं अतः इसे नंबर आवंटित किया जाता है तो उसे मापन कहते हैं, और प्राप्त नंबर का जब हम अर्थ बताते हैं तो आकलन कहलाता है। और जब हम किसी वस्तु अथवा प्रक्रिया का अंक निर्धारित करने के बाद, उसका अर्थ बताने के बाद हम उसका मूल्य निर्धारित करते हैं तो वह क्या होता है दोस्तों, मूल्यांकन कहलाता है। इस प्रकार से आप अपने शब्दों में लिखिए। चलिए, अंक आवंटन मापन, अंकों का अंक आवंटन प्लस अर्थ आकलन, और अंक आवंटन अर्थों का अंक तथा अर्थों का मूल्यांक मूल्य क्या होता है, मूल्यांकन होता है। अब यह परिणात्मक होता है, यह भी परिणात्मक होता है, यह परिणात्मक तथा परिमाणात्मक दोनों होता है, ठीक है। ये संख्यात्मक मान होता है और यह संख्यात्मक तथा परिणात्मक दोनों होता है, और मूल्यांकन के द्वारा हम मूल्य निर्धारित करते हैं। यह स्थिर होता है, यह लचीला होता है, और मूल्यांकन कभी-कभी स्थिर भी होता है, कभी-कभी लचीला होता है। चलिए, मापन का क्षेत्र थोड़ा सीमित होगा, ठीक है, बहुत विस्तृत नहीं होगा। आकलन का उससे विस्तृत होगा, और मूल्यांकन का क्या होगा, इन दोनों से विस्तृत होगा, ठीक है।
चलिए, इसके द्वारा छात्रों की उत्तर पुस्तिका को जांचकर अंक प्रदान किया जाता है। आकलन द्वारा छात्रों की कमजोरी और अच्छाई ज्ञात की जाती है और मुख्य मूल्यांकन द्वारा दोषों का पता लगाकर उनको दूर किया जाता है। और मापन उपलब्धि का स्तर है, आकलन प्राप्ति का स्तर है और मूल्यांकन उन्नति का स्तर है। ठीक है, मापन औपचारिक होता है, आकलन औपचारिक तथा अनौपचारिक दोनों होता है। यह अनौपचारिक होता है, यह पढ़ाए पढ़ा पाठ्य वस्तु केंद्रित होता है, यह शिक्षक तथा छात्र केंद्रित होता है, यह उद्देश्य केंद्रित होता है। क्या आपने आपका उद्देश्य क्या है? इसमें कम समय लगता है, इसमें थोड़ा ज़्यादा समय लगेगा, इसमें दोनों से ज़्यादा समय लगता है। चलिए, मापन द्वारा परीक्षण किया जाता है, आकलन में व्यवहार की निगरानी की जाती है और मूल्यांकन लगातार चलने वाली प्रक्रिया है। इसको आलोचनात्मक कहा जाता है, इसको निदानात्मक कहा जाता है और मूल्यांकन दोनों होता है। ठीक है, चलिए, इसको निश्चित समय में किया जाता है, इसको भी निश्चित समय में, और इसका सतत रूप से चलने वाली प्रक्रिया है। चलिए, मापन का अस्तित्व सामने तब आता है जब हम विद्यार्थियों का अंक प्रदान करते हैं। इसके अंतर्गत सही उत्तर के लिए पूर्ण अंक और गलत उत्तर के लिए शून्य अंक दिया जाता है। इसमें गणित तथा व्यवसायिक जैसे कुछ परीक्षाएं शामिल होती हैं। तो कहने का मतलब ये थोड़ा सा अंतर हो गया। अब आप इन तीनों को समझ गए ना, तो बस आसान से शब्दों में अगर थोड़ा सा आपको इंडिविजुअल पूछ ले कि आकलन के अर्थ, परिभाषा और इसकी विशेषताएँ बताइए, तो आप कैसे लिखेंगे, आइए थोड़ा वहाँ ध्यान देते हैं। तो आकलन के आप परिभाषा यानी कि अर्थ बताने के बाद कि आकलन क्या है, प्राप्त अंकों का अर्थ बताता है, वह लिखने के बाद थोड़ा सा और एक्सप्लेन कर दीजिएगा कि आकलन वह प्रक्रिया है जिसके द्वारा हम यह ज्ञात होता है कि बच्चा अधिगम को किस स्तर तक सीखा है या किस स्तर तक अधिगम को ग्रहण करने में समर्थ रहा है। आकलन के द्वारा अधिगम की उपलब्धियों का पता लगाया जाता है। ठीक है, तो इस प्रकार से थोड़ा सा आकलन के बारे में एक्सप्लेन करिए। और आकलन के उद्देश्य आप हेडिंग डाल के लिख सकते हैं कि आकलन के द्वारा बालक के प्रगति का स्तर पता चलता है, छात्रों के विकास को निरंतर गति दिया जा सकता है और बालकों की योग्यता, कुशलता, क्षमता, गुण इत्यादि का पता आकलन के द्वारा लगता है और शिक्षकों की कुशलता एवं सफलता का भी पता आकलन द्वारा लगता है और आकलन के द्वारा अध्ययन एवं अध्यापन दोनों को प्रभावशाली बनाया जाता है। अब यहाँ पे ध्यान दीजिएगा दोस्तों, आकलन के बाद ही मूल्यांकन किया जाता है, तो मूल्यांकन के जो भी उद्देश्य होंगे ना, उन सब के अंदर ये सारी चीज़ें आएंगी। ठीक है, तो इस सब के चीज़ें ये अंदर आ जाएंगी, मूल्यांकन के अंदर ये भी चीज़ें आएंगी, क्योंकि आकलन के बाद ही आप मूल्यांकन करते हैं। ठीक है, तो आइए मूल्यांकन पर चलते हैं। मूल्यांकन क्या है दोस्तों? मूल्यांकन शिक्षण प्रक्रिया का एक वह अंग है जिसके द्वारा जांच की जाती है कि एक निश्चित समय में उद्देश्य की पूर्ति कहाँ तक प्रगति हुई। ठीक है, विद्यार्थी के अनुभव योग्यता में कितनी वृद्धि हुई, उनके व्यवहार में कितना परिवर्तन आया तथा शिक्षक ने इस दिशा में कहाँ तक सहयोग किया। अगर हम शाब्दिक अर्थ की बात करें तो मूल्य का अंकन, ठीक है, मूल्य में मापन के परिणामों की व्याख्या की जाती है। ठीक है, और यह व्याख्या कुछ सामाजिक, सांस्कृतिक अथवा वैज्ञानिक मापदंडों के आधार पर की जाती है। तो ये हो गई बात मूल्यांकन की। परिभाषा आप लिखना चाहें तो आप लिख सकते हैं, टी एल टॉर्गेसन के अनुसार मूल्यांकन का अर्थ किसी वस्तु या प्रक्रिया का मूल्य निश्चित करना है, इसको याद रखिएगा। ठीक है, मूल्यांकन का अर्थ किसी वस्तु या प्रक्रिया का मूल्य निश्चित करना है। इस प्रकार शैक्षिक मूल्यांकन से तात्पर्य है कि शिक्षण प्रक्रिया तथा सीखने की क्रियाओं में उत्पन्न अनुभवों की उपयोगिता के बारे में निर्णय लेना। ठीक है दोस्तों, अगर आपसे केवल ये पूछ दे एक नंबर में कि मूल्यांकन के घटक कौन-कौन से होते हैं, या फिर केवल मूल्यांकन को लॉन्ग में पूछे तो एक हेडिंग डाल दीजिएगा कि मूल्यांकन के घटक, ठीक है, मूल्यांकन के घटक या फिर मूल्यांकन के तत्व। तो देखिए, अब मैंने बताया पहले तो आप मापन करेंगे, फिर मापन द्वारा प्राप्त परिणामों का विश्लेषण करेंगे, तो ये उसके घटक हैं। तो पहले मापन करेंगे, फिर आकलन करेंगे, फिर उसका मूल्यांकन करेंगे, तो ये इसके घटक कहलाएंगे। अब फिर वही बात, उसकी आवश्यकता, अगर हम उसकी आवश्यकता और महत्व की बात करें तो सीखने की प्रेरणा मिलता है। पाठ्यक्रम में आप सोच सकते हैं कि क्या हमें कोई परिवर्तन करना है, चेंजेस करना है, शिक्षण में उन्नति, निर्देशन में परामर्श में सहायता, परीक्षा प्रणाली में सुधार और विद्यालय में सुधार। दोस्तों उद्देश्य और आवश्यकता आपको अपने दिमाग से लिखना है और अपने शब्दों में लिखना है, ठीक है। हम बस चीज़ों को समझ जाते हैं कि होता क्या है। अगर आप किसी बच्चे का मूल्यांकन करेंगे तो उसके लिए स्टेज क्या है, तो स्टेज सोपान क्या कहते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों। तो स्टेज ये है कि सबसे पहले आप उद्देश्यों का निर्धारीकरण करेंगे और उसका परिभाषीकरण, मतलब पहले आप उद्देश्य निर्धारित करेंगे कि आप मूल्यांकन क्यों करना चाहते हैं, फिर आप योजना बनाएंगे कि उनको कैसे हमें अ, करना है, फिर उस पर क्या करेंगे, उस व्यवहार परिवर्तन के आधार पर आप मूल्यांकन करेंगे, फिर आप मूल्यांकन की तरफ आगे बढ़ेंगे। दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ मूल्यांकन के अर्थ, परिभाषा, उद्देश्य इसके बारे में आप लिख लेंगे। बिल्कुल दोस्तों आप बहुत अच्छे लिख लेंगे इसको। ओके, तो दोस्तों अगर आप मूल्यांकन समझ गए होंगे तो ये भी समझने में बड़ा आसानी होगा। सतत एवं व्यापक मूल्यांकन बिल्कुल उसी से जुड़ा हुआ है। तो आइए देखते हैं कि सतत और मूल्यांकन, व्यापक मूल्यांकन क्या होता है। दोस्तों आखिर ये है तो मूल्यांकन का ही भाग। तो अगर आपसे परीक्षा में सतत और व्यापक मूल्यांकन पूछता है तो आप लिखिए, सतत का मतलब होता है कंटिन्यू और व्यापक का मतलब कॉम्प्रहेंसिव। सतत का मतलब निरंतर चलने वाला और कॉम्प्रहेंसिव मतलब व्यापक, पूरे संपूर्ण रूप का मूल्यांकन करने वाला। तो अब आइए देख लेते हैं, सतत एवं व्यापक मूल्यांकन बच्चों के समुचित विकास का निरंतर और नियमित आकलन है। बस हो गया, समुचित विकास का निरंतर, ठीक है, बस हो गया, नियमित आकलन है, जिसमें विकास के सभी पहलुओं के विभिन्न विधियों व उपकरणों द्वारा व्यापक आकलन किया जाता है। समझ में आ गया दोस्तों, निरंतर और व्यापक समुचित विकास का आकलन किया जाता है, इसी को हम सतत और व्यापक मूल्यांकन कहते हैं। अब आइए थोड़ा वन बाई वन और इसको हेडिंग डाल के आप एक्सप्लेन करिए कि सतत का शाब्दिक अर्थ होता है लगातार। इस प्रकार सतत मूल्यांकन लगातार चलने वाली प्रक्रिया है, इसमें बच्चों के आकलन यानी मूल्यांकन सतत एवं नियमित रूप से किया जाता है, पूरे वर्ष औपचारिक एवं अनौपचारिक रूप से चलता रहता है। चलिए, सतत आकलन एवं कक्षा शिक्षण प्रक्रिया दोनों साथ साथ चलने वाली प्रक्रिया है। इसमें न सिर्फ विषय आधारित बल्कि पाठ्य सह सह पाठ्यक्रम गतिविधियों का भी नियमित रूप से आकलन या मूल्यांकन किया जाता है। व्यापक मूल्यांकन के बारे में बात करें तो व्यापकता से आशय है बच्चे के समस्त कौशलों गुणों का विकास, ठीक है, जिसमें क्या होता है, जिसमें शारीरिक, मानसिक, सामाजिक, नैतिक, संवेगात्मक विकास का भी सम्मिलित होता है, जो एक अच्छे नागरिक बनाने के लिए आवश्यक होते हैं। ठीक है दोस्तों, इन गुणों से क्या होता है भाई, इन गुणों का विकास धीमी गति से होता है तथा वांछित परिवर्तन लाने के लिए पर्याप्त समय की आवश्यकता होती है। तो व्यापक मूल्यांकन क्या होता है दोस्तों, एक संपूर्ण अ, अ, मूल्यांकन होता है, ठीक है। चलिए, व्यापक आकलन या व्यापक मूल्यांकन अवलोकन, चर्चा, साक्षात्कार आदि के माध्यम से किया जाता है। चलिए दोस्तों, बहुत अच्छा। अगर हम विशेषता की बात करें तो बिल्कुल वही बात है, यह छात्रों के सीखने की प्रक्रिया को आसान बनाता है, छात्रों द्वारा सीखने के क्रम में आने वाली कठिनाइयों को पता लगाता है, इसके द्वारा सीखने के दौरान छात्रों में होने वाली कठिनाइयों को कम किया जा सकता है। दोस्तों अब ये जो पॉइंट है उद्देश्य, यह उद्देश्य आप मूल्यांकन में भी लिख सकते हैं, सतत एवं व्यापक मूल्यांकन में भी लिख सकते हैं, हर एक चीज़ में लिख सकते हैं, ठीक है। जैसे कि विभिन्न विषयों के निश्चित समय के उपरांत बच्चों की प्रगति जानना, बच्चों के व्यवहार में हुए परिवर्तन का पता लगाना, ये किसी में भी लिख सकते हैं आप। प्रत्येक बच्चे के सीखने और समुचित विकास में मदद करना, सृजनशीलता मतलब क्रिएटिविटी को बढ़ाना, बच्चे की व्यक्तिगत विशेष जरूरतों का पता लगाना, बच्चों को सीखने में कठिनाई को दूर करना, दूर करने के लिए अध्यापन की उपयुक्त योजना बनाना और बच्चों को की रुचि जानना, कक्षा में चल रही सीखने सिखाने की प्रक्रिया को बेहतर बनाना और बच्चों के परीक्षा के प्रति भय, दबाव और डर को दूर करना। तो ये आप किसी में भी लिख सकते हैं, ये उद्देश्य, चाहे मूल्यांकन या आकलन, सतत या व्यापक मूल्यांकन, किसी में भी लिख सकते हैं, एक ही बात है। तो अब आइए दोस्तों हम समझने की कोशिश करते हैं कि संरचनात्मक और योगात्मक मूल्यांकन क्या होता है। तो ठीक है, तो इंग्लिश में इसको कहते हैं फॉर्म, सॉरी स्पेलिंग थोड़ी सी मिस्टेक हो गई है, काइंडली कोऑपरेट, इसको कहते हैं फॉर्मेटिव इवैल्यूएशन, ठीक है, और इसको कहते हैं योगात्मक और समेटिव इवैल्यूएशन। बहुत आसान से शब्दों में आपको समझना है। जैसे मान लीजिए कोई बच्चा क्लासरूम में पढ़ रहा है, ठीक है, तो आप उसका मूल्यांकन करते हैं, उससे ये जानने की कोशिश करते हैं कि वो कितना पढ़ा है और कितना बाकी रह गया। अगर आपको पता चलेगा कि इसकी यहाँ कमजोरी है, एग्जाम्पल के तौर पे आपने किसी बच्चे से कहा कि आप फाइव का टेबल सुनाओ, वो बच्चा नहीं सुनाता है तो आप उसको याद कराएंगे, ठीक है, ये तो एक प्रकार का मूल्यांकन हो गया। दूसरा होता है कि आप परीक्षा में पूछ रहे हैं या फिर आप वाइवा ले रहे हैं या फिर आप एग्जाम में पूछ रहे हैं और एग्जाम में कह रहे हैं कि आप फाइव का टेबल सुनाओ, अगर वो बच्चा नहीं सुनाएगा तो आप उसको जीरो मार्क कह के आगे बढ़ जाएंगे। तो ये दो तरह के मूल्यांकन हो गए, ठीक है, बस यही दोनों अंतर होता है दोस्तों, यही होते हैं आपके फॉर्मेटिव इवैल्यूएशंस और संरचनात्मक मूल्यांकन। देखिए जब कोई मूल्यांकन उसमें सुधार के लिए किया जाए, ठीक है, तो इसको हम संरचनात्मक मूल्यांकन कहते हैं। मतलब जैसे मान लीजिए जब कोई शैक्षिक योजना अपनी प्रारंभिक या निर्माण अवस्था में हो, मतलब कोई भी योजना शुरू हुई हो या फिर चल रही हो, पूरी नहीं हो दोस्तों, पूरी होने के बाद नहीं, कोई भी चल रही, जैसे क्लासरूम चल रहा है, ठीक है, पढ़ाई शुरू हुई है, तो हम जब इसमें जब कोई शैक्षिक योजना अपनी प्रारंभिक या निर्माणावस्था में हो और उसका मूल्यांकन कर उसमें सुधार किया जा सके, तो इस प्रकार के मूल्यांकन को हम क्या कहते हैं दोस्तों, संरचनात्मक मूल्यांकन कहते हैं। इसके विपरीत जब कोई शैक्षिक योजना, दोस्तों यहाँ पर आ गया कि जब कोई योगात्मक मूल्यांकन से कि किसी पूर्व निर्मित, मतलब पहले से निर्मित हो चुकी हो शैक्षिक कार्यक्रम का योजना, गुण व दोष की जानकारी इसलिए एकत्रित करना कि उससे कार्यक्रम या योजना को स्वीकार करने या भविष्य में जारी रखने का संबंध में निर्णय लिया जा सके। आपको ये जानना है कि बच्चे को फेल करना है या पास करना है, इसको आगे भेजना है कि नहीं भेजना है। जब आप निर्णय लेने के लिए कोई आप मूल्यांकन करते हैं तो वो आता है किसके अंदर, योगात्मक के अंदर। और जब आप किसी के अंदर सुधार करने के लिए उसकी कमी और दोष को जान के उसके अंदर सुधार के लिए करेंगे तो वो होता है संरचनात्मक मूल्यांकन। बस इतना ही जानना है और कुछ नहीं। किसी भी शैक्षिक योजना में दोस्तों, किसी भी शैक्षिक योजना का मूल्यांकन जब उसकी प्रभावशीलता, गुणवत्ता, वांछनीयता सॉरी वांछनीयता आदि का उपयोगिता आ, उपयोगिता बढ़ाने के लिए किया जाता है तो वह संरचना संरचनात्मक कहलाता है। इसका उद्देश्य शैक्षिक कार्यक्रम में की गई योजना योजनाओं को वृद्धि सॉरी योजनाओं में कमियों की सुधार के लिए बत, बताना होता है, जबकि संरचनात्मक मूल्यांकन को पढ़ाते समय शिक्षण प्रक्रिया के मध्य ही किया जाता है। पढ़ाने के समय बीच बीच में ही करेंगे तो वो क्या हो गया दोस्तों, संरचनात्मक हो गया। अगर इसी के विपरीत हम बात करें, योगात्मक मूल्यांकन सत्र के अंत में होता है। आपने पूरी वर्ष पढ़ाई कर लिया और आपने सत्र के अंत में किया, यह दीर्घकालीन निर्णय लेने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। इसका निष्कर्ष ही अंतिम परिणाम है दोस्तों। अगर मान लीजिए एग्जामिनर ने कह दिया, इसका निष्कर्ष ये निकला कि बच्चे को नहीं आता, मतलब नहीं आता, मतलब फेल, ठीक है, तो ये क्या होता है दोस्तों, फाइनल डिसीजन लेने के लिए। अगर इसके अंतर पूछे तो बिल्कुल अंतर वही बात है। संरचनात्मक मतलब कोई योजना में सुधार, और योगात्मक का मतलब उसको स्वीकार करना, भविष्य में निर्णय लेने की बात की जाती है, ठीक है। यह अप अल्पकालीन, यह दीर्घकालीन, यह सुधारात्मक होता है, यह परिणात्मक होता है, यह प्रक्रिया के मध्य में किया जाता है और यह प्रक्रिया के अंत में किया जाता है। इसका निष्कर्ष अंतिम परिणाम नहीं होता, जबकि इसका निष्कर्ष अंतिम परिणाम होता है। दोस्तों बहुत अच्छा समझ में आ गया, लिख लेंगे। चलिए बहुत सही। तो इस प्रकार से आपने मापन सॉरी इस प्रकार से आपने मापन समझा, आकलन समझा, मूल्यांकन समझा, सतत एवं व्यापक मूल्यांकन समझा और संरचनात्मक एवं योगात्मक मूल्यांकन समझा। दोस्तों अगर इतना समझ गए हैं आप तो आप निश्चिंत हो जाइए, कम से कम 15-20 नंबर तो आपका तैयार ही हो गया। मापन, आकलन, मूल्यांकन, संरचनात्मक, योगात्मक मूल्यांकन। अब आपको थोड़ा सा अपनी तरफ से इसकी विशेषता क्या होती है, इसका महत्व क्या होता है, इसकी उपयोगिता क्या होती है, इसको थोड़ा सा हेडिंग बना के आपको लिखना पड़ेगा। चलिए, तो ये चीज़ें तो हो गई। अब हम बात करेंगे नेक्स्ट टॉपिक। नेक्स्ट टॉपिक में चलिए हम बात कर लेते हैं कि इसकी क्रियात्मक अनुसंधान के बारे में बात कर लेते हैं, ठीक है। तो पहले हम जानते हैं क्रियात्मक अनुसंधान की अर्थ, परिभाषा, क्षेत्र, सोपान, महत्व क्या होते हैं। कोशिश करेंगे क्रियात्मक अनुसंधान क्या होता है। तो दोस्तों मान लीजिए विद्यालय में अगर कोई समस्या हो तो उसका वैज्ञानिक अध्ययन करके उस समस्या को दूर करना और अपने शिक्षण प्रक्रिया में सुधार लाना, बस यही क्या होता है, क्रियात्मक अनुसंधान होता है। विद्यालय से संबंधित व्यक्तियों द्वारा, विद्यालय से संबंधित व्यक्ति कौन है, शिक्षक हो सकते हैं, प्रधानाध्यापक होते हैं, खुद विद्यार्थी हो सकते हैं और अन्य सहकर्मचारी हो सकते हैं। तो विद्यालय से संबंधित व्यक्तियों द्वारा अपनी और विद्यालय की समस्याओं का वैज्ञानिक अध्ययन करके अपनी और अपनी और विद्यालय की क्रियाओं में, अपनी क्रियाओं और विद्यालय की गतिविधियों में सुधार लाना क्रियात्मक अनुसंधान कहलाता है, ठीक है। इसकी कुछ परिभाषाएं निम्नलिखित हैं, परिभाषाएं आप लिख सकते हैं। मैकग्रेथ ने कहा था क्रियात्मक अनुसंधान व्यवस्थित खोज की क्रिया है जिसका उद्देश्य व्यक्ति समूहों की क्रियाओं में रचनात्मक सुधार का तथा विकास लाना है।
स्टीफन एम कोरे ने कहा था कि शिक्षा में क्रियात्मक अनुसंधान कार्यकर्ताओं द्वारा किया जाने वाला अनुसंधान है ताकि वो अपने कार्यों में सुधार कर सकें। मुंद्रो ने कहा था अनुसंधान समस्याओं का सुलझाने की वह विधि है जिसमें सुझावों की पुष्टि तथ्यों द्वारा की जाती है। अब ये हो गई बात इसकी परिभाषा। अब आप उद्देश्य क्या रखेंगे? आप विद्यालय की किसी समस्या का सुधार कर रहे हैं तो उसका उद्देश्य क्या है? यही तो उद्देश्य है कि विद्यालय की कार्यप्रणाली में सुधार तथा विकास करना, छात्रों के शिक्षक में प्रजातंत्र के वास्तविक गुणों का विकास करना, विद्यालय के कार्यकर्ताओं, शिक्षक, प्रधानाचार्य, प्रबंध निरीक्षक, वैज्ञानिक दृष्टिकोण का विकास करना और विद्यालय के कार्यकर्ताओं में कौशल का विकास करना, स्किल्स डेवलप करना। ये बस यही चीज़ें आप लिख दीजिए, ठीक है। शैक्षिक प्रकाश को प्रबंधकों को विद्यालय की कार्यप्रणाली में सुधार तथा परिवर्तन के लिए सुझाव देना, विद्यालय की परंपरागत रूढ़िवादिता तथा यांत्रिक वातावरण को समाप्त करना, विद्यालय की कार्य प्रणाली को प्रभावशील बनाना और छात्रों की निष्पत्ति मतलब परफॉर्मेंस उद्देश्य के स्तर का ऊंचा उठाना। समझ में आ गया? चलिए बहुत से यहाँ पे बहुत अच्छा प्रश्न है, कई बार पूछता है इसके क्षेत्र बताइए। तो आप वैज्ञानिक अध्ययन किस किस क्षेत्र में कर सकते हैं, ठीक है। तो शिक्षण विधियों एवं भुक्तियों में शिक्षण विधि कौन से मेथड से हम पढ़ा रहे हैं उसमें आप क्रियात्मक अनुसंधान कर सकते हैं। शिक्षण में प्रयुक्त होने सहायक सामग्री, आप कैसे कैसे सहायक सामग्री उस पर क्रियात्मक अनुसंधान करते हैं। बच्चों की रुचि, ध्यान, तत्परता, जिज्ञासा, वृद्धि में इसका आप क्रियात्मक अनुसंधान कर सकते हैं। और विभिन्न विषयों में दी जाने वाले गृह कार्य, होमवर्क के बारे में आप कर सकते हैं। छात्रों की अनुसंधान संबंधी समस्याओं के समाधान के लिए प्रयुक्त करते हैं। भाषा शिक्षण में वर्तनी तथा वाचन की समस्याओं के लिए तथा भाषीय शुद्धि के लिए क्रियात्मक अनुसंधान का इस्तेमाल करते हैं। और छात्र, ठीक है दोस्तों, चलिए बहुत से छात्रों एवं शिक्षक संबंधी समस्याओं तथा छात्रों में परस्पर आदान प्रदान की समस्या के लिए आप प्रयुक्त कर सकते हैं क्या क्रियात्मक अनुसंधान। तो ये सारे क्या हो गए क्षेत्र। दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंट एक और पॉइंट देख लीजिए कि इसके चरण कौन कौन से, स्टेप कौन कौन से होते हैं। तो अगर आप किसी भी चीज़ का क्रियात्मक अनुसंधान तो उसके चरण के बारे में अगर आपसे पूछे तो सबसे पहले आपको समस्या का ज्ञान होना चाहिए कि हमारी समस्या क्या है। कार्य के लिए प्रस्ताव पर विचार विचार करेंगे कि आप उस समस्या के समाधान के लिए कैसे आप करें। फिर योजनाओं का उपकल्पना आप निर्माण करेंगे, आप थोड़ा सा सोचेंगे, उपकल्पना करेंगे। तथ्य संग्रह की विधियों का निर्माण, योजना का कार्यान्वयन हुआ पर, प्रमाण का संकलन, ठीक है, तथ्यों के आधारित निष्कर्ष और दूसरे व्यक्तियों को परिणाम की सूचना। आप महाविद्यालय के या विद्यालय के प्रधानाध्यापक जो उच्च अधिकारी हैं, आप उनको बताएंगे कि इस प्रकार आपने इस समस्या का क्रियात्मक अनुसंधान किया, ठीक है। तो पॉइंट आप बिल्कुल देख सकते हैं, पहला सोपान समस्या का ज्ञान, फिर वही सारे पॉइंट्स है। डोंट वरी, मैं इसका पीडीएफ आपको शेयर करूंगा, इसके बारे में घबराइए मत। अब आइए हम यहाँ पे एक समस्या यहाँ पे देखेंगे कि विद्यालय की किसी समस्या का चयन कर क्रियात्मक अनुसंधान योजना तैयार करना या क्रियात्मक अनुसंधान प्रस्ताव तैयार करना, ठीक है, या फिर क्रियात्मक अनुसंधान रिपोर्ट तैयार करना, वही बात है। अब विद्यालय की एक समस्या ये है, सबसे पहले आपको क्या करना है, विद्यालय की समस्या का ज्ञान करना है। तो आपने ज्ञान किया कि छात्रों का विद्यालय से भाग जाना, ये विद्यालय की समस्या है। अब विद्यालय की समस्या में पहले इसमें अनुसंधानकर्ता कौन-कौन है, तो मान लीजिए विद्यालय का नाम लिख लीजिए, आप कोई भी विद्यालय का नाम लिख सकते हैं, लेकिन मैंने अपना यूट्यूब का नाम लिख दिया। विद्यालय में कितने छात्र हैं, तो जितने छात्र हैं छात्रों की संख्या लिख दीजिए, मैंने यहाँ पे लिख दीजिए, आप डैश डैश भी छोड़ सकते हैं।
विद्यालय की कक्षाएं कहाँ से कहाँ तक चलती हैं? एक से आठ तक चलती हैं। और कौन-कौन इस एक्शन रिसर्च में शामिल है? तो श्री, श्री कोई भी हो सकता है, कुमारी, श्रीमती, आप इस प्रकार से छोड़ सकते हैं। ये अनुसंधान कितने दिनों तक चलेगी? दो महीने चलेगी। कब तक? एक अक्टूबर से तीस नवंबर तक। चलिए आपने शुरू कर दिया। तो सबसे पहले आपने समस्या की पृष्ठभूमि लिखी कि आपको समस्या का पता कैसे चला, आपको कैसे लगा कि ये समस्या है। तो देखिए, विगत कुछ वर्षों में छात्रों के विद्यालय से भाग जाने की प्रवृत्ति आरंभ हो गई है। छुट्टी लेकर या बिना छुट्टी लिए बच्चे चले जाते हैं। बिल्कुल आसान से शब्दों में दोस्तों, समस्या पर आपने विचार किया। अनुसंधान समूह के सदस्यों ने छात्र के भाग जाने की समस्या से चिंतन है, अतः वे सभी एकत्र होकर इस पर विचार किया। समस्या का निर्धारण सितंबर मास में समूह के सदस्यों को इस बात की पूर्ण पूर्ण निश्चय हो जाता है कि छात्र के अंदर भागने की प्रक्रिया है, प्रवृत्ति है, जिसको हमें सुधार करना है। तो समस्या निर्धारण हो गया हमारा यहाँ पे। अब हमने समस्या की कारण जानने की कोशिश करी कि समस्या ये क्या है कि बच्चे जो भागते हैं तो वो कहाँ भाग के जाते हैं, करते क्या हैं। तो कुछ बच्चे फिल्म देखने की इच्छा रखते हैं, फिल्म देखने चले जाते होंगे, इधर उधर घूमने की आदत है, उनके अंदर खेलने की इच्छा है, छात्रों में, छात्रों का कक्षा में मन नहीं लगता, तो ये समस्या का कारण हो गया। अब समाधान प्रस्ताव में अनुसंधानकर्ता को यकीन है कि अगर हम इन समस्याओं को दूर कर दें तो बच्चे कक्षा छोड़ के नहीं जाएंगे। ठीक है, आप इसको भी मत देखिए कि हम क्या लिखे हैं, आप बस वो समझिए। तो अनुसंधानकर्ता की यक-, को यकीन है कि यदि विद्यालय में समस्याओं के कारण का व्यवस्था किया जाए तो विद्यार्थी कक्षा से नहीं भागेंगे। ठीक है, तो समस्या के समाधान की योजना बनाई गई कि चलो भैया हम कैसे इसको हल कर सकते हैं। तो खेलों की व्यवस्था करना, कहीं टूर पे लेके जाना, कोई प्रोजेक्ट या प्रदर्शनी कराना, सिनेमा दिखाना, अंताक्षरी खिलाना, कवि सम्मेलन, नाटक। अगर आप ये सब करेंगे तो क्या होगा, बच्चे नहीं भागेंगे। आपने एक योजना बनाई, इसी को उपकल्पना कहते हैं, आपने उपकल्पना करी। अब आइए, अब हम इसको कार्यान्वयन करते हैं, लागू कर देते हैं। ठीक है, तो क्रम संख्या एक दो तीन, तो अक्टूबर का प्रथम सप्ताह, द्वितीय सप्ताह, तृतीय सप्ताह, चतुर्थ सप्ताह। इसमें आपने क्या किया, पहले कुछ क्लास में से अंताक्षरी खिलाई, कवि सम्मेलन हुआ, नाटक हुआ, खेल का आयोजन हुआ, चित्रकला प्रतियोगिता हुआ, आपने टूर और अंताक्षरी, अंताक्षरी खिलाई। ठीक है, बच्चों को फिल्म दिखाने ले गए, कौन सा, तारे ज़मीन पर या जो भी आप दिखा सकते हैं। तो इस प्रकार से आपने क्या किया, इस चीज़ को लागू कर दिया। और लागू करने के बाद योजना का परिणाम क्या हुआ कि उपरोक्त योजना के पश्चात विद्यार्थियों के कक्षा छोड़कर चले जाने की समस्या का निम्न परिणाम हुआ। क्या हुआ, छात्रों में भागने में कमी आई, योजना को लागू करने वाले छात्रों के अंदर विद्यालय आने की रुचि बढ़ी और विद्यालय वातावरण के आनंदमय हुआ, विद्यार्थी के अंदर एकता की भावना उत्पन्न हुई। तो इस प्रकार से आपने प्रस्ताव तैयार कर दिया। ठीक है, तो ये हो गई बात क्रियात्मक अनुसंधान के बारे में। ठीक है दोस्तों, तो बहुत अच्छा, बहुत बेहतरीन। मैं आपकी सराहना करता हूँ कि अगर अभी तक आप वीडियो में बने हुए हैं, मतलब आपके अंदर इच्छा है पढ़ने की, तो दोस्तों आप यकीन मानिए क्रियात्मक अनुसंधान से संबंधित ये प्रश्न आएंगे, आप समझ गए, आसानी से लिख सकते हैं। अब आइए ऐसे ही करके हम वीडियो को ख़त्म करेंगे और पूरे सिलेबस को हम समझ जाएंगे एक ही वीडियो में, ताकि मेरा एक ही मकसद है, एग्जाम्स में आपके नंबर अच्छे आने चाहिए, कोई क्वेश्चन नहीं छूटना चाहिए। अब आइए हम देख लेते हैं टेस्ट क्या होता है। और टेस्ट में दोस्तों बहुत सारे टेस्ट हैं, लेकिन मोस्ट इंपॉर्टेंट मानव मानकीकृत, परिमाणीकृत, जिसको स्टैंडर्डाइज कहते हैं, और मानव निर्मित और निदानात्मक परीक्षण। तो चलिए इसको भी हम शुरू करते हैं दोस्तों।
तो सबसे पहले देखते हैं कि परीक्षा क्या होता है। वही बात है ना, परीक्षा तो हम सब देते हैं। तो भैया छात्रों की उपलब्धि से संबंधित प्रमाणों को इकट्ठा करने की प्रक्रिया को परीक्षा कहते हैं, एग्जामिनेशन कहते हैं, टेस्ट कहते हैं। इस प्रक्रिया में परीक्षणों की रचना करना, प्रशासन परीक्षाओं के संचालन करना और उत्तर उत्तर पुस्तिकाओं का मूल्यांकन करना तथा छात्रों की उपलब्धि आदि को सूचना सूचित करना क्या होता है, शामिल होता है। किसी क्षेत्र में छात्रों की उपलब्धि अथवा योग्यता की जांच के लिए जो प्रक्रिया प्रयुक्त की जाती है उसे हम परीक्षा कहते हैं या परीक्षण कहते हैं। ठीक है, कोई बात नहीं। अब आइए परीक्षण की परिभाषाएं आप छोड़िए, परीक्षा की प्रकार अगर हम बात करें तो कई प्रकार होते हैं। ठीक है, बाह्य परीक्षा, आंतरिक परीक्षा, इंटरनल टेस्ट और एक्सटर्नल टेस्ट। ठीक है, इसमें कोई दिक्कत नहीं। अब आइए परीक्षा से आकलन मतगार, परीक्षा का उपयोग क्या होता है, उपयोगिता क्या होती है, ये बड़ी चीज़ नहीं है। हम इसमें बात करें मानकीकृत परीक्षण यानी कि प्रमाणिकृत परीक्षण और स्टैंडर्डाइजेशन टेस्ट। दोस्तों इसको थोड़ा ध्यान से समझिए। मानकीकृत स्टैंडर्ड का मतलब क्या होता है? अगर आपको बीएड में एडमिशन लेना है तो आपका एक स्टैंडर्ड मानकीकृत चीज़ है कि आपको बीएड का एंट्रेंस एग्जाम देना पड़ेगा और आपको नहीं पूरे यूपी के विद्यार्थियों को देना पड़ेगा। अच्छा, ये बीएड का जो एंट्रेंस एग्जाम होता है उसका टेस्ट लेता कौन है? क्या आपका महाविद्यालय लेता है, आपका विश्वविद्यालय लेता है, या पूरा कोई एक संगठन है जो इसकी एग्जाम्स निर्धारित करता है? तो दोस्तों इस प्रकार की परीक्षा को हम मानकीकृत परीक्षण या प्रमाणीकृत परीक्षण कहते हैं। अब आइए देखिए, ऐसे परीक्षण जो शिक्षा शास्त्री, मनोवैज्ञानिकों, अनुसंधान संस्थानों द्वारा अनेक विशेषज्ञों की सहायता से बनाए जाते हैं तथा एक विशाल समूह पर प्रशासित करके विश्वसनीयता, वैधता एवं मानकों का निर्धारण किया जाता है, मानकीकृत परीक्षण कहलाता है। समझ में आ गई बात। इसमें क्या होंगे, बहुत सारे शिक्षा शास्त्री, मनोवैज्ञानिक, अनुसंधान संस्थान मिलकर एक परीक्षा का निर्माण करेंगे। वास्तव में परीक्षण के मानकीकरण में केवल वैधता, विश्वसनीयता एवं मानकों को ज्ञात करना ही पर्याप्त नहीं है। इसके साथ ही साथ परीक्षण प्रशासन की विधि तथा फलांक प्रक्रियाओं के निश्चित करना भी आवश्यक होता है। इस संबंध में एनेस्टिटो ने लिखा है कि मानकीकरण का तात्पर्य परीक्षा की प्रशासन एवं फलांक विधि से ए, के एक में एक रूपता से। सिंपल सी बात है कि वह परीक्षण जो बड़े लेवल पे होता है, जिसमें कई मनोवैज्ञानिक अपने विचारों के द्वारा प्रश्न पत्र को तैयार करते हैं, बहुत ही सावधानी से, वैधता से और विश्वसनीयता से मूल्यांकन किया जाता है, मानकीकृत परीक्षण या स्टैंडर्डाइजेशन टेस्ट होता है। सिंपल सी बात है, नीट का एग्जाम्स हो गया, जेई मेंस का एग्जाम हो गया, आईआईटी का एग्जाम हो गया, बीएड एंट्रेंस एग्जाम्स हो गया, ये सारी चीज़ें क्या होती है, मानकीकृत परीक्षण के अंतर्गत आती है। अब आइए व्यक्तिगत परीक्षण या फिर अध्यापक निर्मित परीक्षण क्या होता है। एक समय में केवल एक ही व्यक्ति का अध्ययन किया, सॉरी व्यक्तिगत नहीं, हम यहाँ पे बात करेंगे अध्यापक निर्मित। अध्यापक निर्मित क्या होता है? अध्यापक निर्मित परीक्षण वे जिन्हें अध्यापक अपने प्रयोग के लिए समय समय पर बनाते हैं, जिनका प्रयोग केवल स्कूल में ही किया जा सकता है, स्कूल के बाहर नहीं। और कभी-कभी कुछ अध्यापक मिलकर भी इन परीक्षणों की रचना करते हैं, मानकीकृत परीक्षण कहलाते हैं। मानकीकृत परीक्षण की भांति इन परीक्षा में वस्तुनिष्ठ पदों, मानकीकृत मतलब स्टैंडर्डाइजेशन, ध्यान दीजिएगा यहाँ पे, मानकीकृत परीक्षण की भांति इन परीक्षणों में भी वस्तुनिष्ठ पदों का प्रयोग किया जाता है। किसी सी विशेष परिस्थिति में इनका प्रकाशन भी किया जाता है, लेकिन फिर भी अध्यापक निर्मित परीक्षण मानकीकृत नहीं हो पाते क्योंकि वे मानकीकृत परीक्षण मापन वैध तथा विश्वसनीय थे। सिंपल सी बात है।
आपके कॉलेज में आपका कोई एग्जाम हो रहा है, टेस्ट हो रहा है, तो वो क्या है, अध्यापक निर्मित है। और पूरे बीएड का एंट्रेंस एग्जाम से क्या है, वो मानकीकृत परीक्षण है, स्टैंडर्डाइजेशन टेस्ट है। वही इसमें कह रहा है कि हालांकि इसमें भी विश्वसनीयता और वैधता होती है, लेकिन मानकीकृत परीक्षण की तरह वैध और विश्वसनीय नहीं होती, क्योंकि वो बड़े लेवल का होता है, बड़ी जाँच पड़ताल करके की जाती है। ठीक है, तो दोस्तों बस ये इसको इतना समझिए, बाकी समझ गए। अब आप बिल्कुल अपने तरीके से इसको लिखेंगे। छोटे छोटे और प्रश्न दोस्तों, इसको बिल्कुल आपको आप सम निबंधात्मक परीक्षण क्या होता है, एसे टेस्ट क्या होता है। इस प्रकार के परीक्षण में परीक्षार्थी किसी भी प्रश्न का उत्तर एक निबंध के रूप में देते हैं, जिसके द्वारा विद्यार्थी विषय संबंधित ज्ञान के साथ साथ विचारों को व्यक्त करने की शक्ति, मतलब निबंध के रूप में देंगे। ठीक है, तो निबंधात्मक परीक्षण के आ, क्या होता है, निबंध के रूप में, इसके गुण क्या होंगे, इसके दोष क्या होंगे, इसको भी थोड़ा सा समझ लीजिए। गुण क्या है भैया, इसके गुण ये है कि इसमें शब्दों की कोई सीमा नहीं होती, इसमें बच्चों को अपने विचार व्यक्त करने की पूरी छूट मिलती है, इसमें बड़े मात्रा में अपने विचार व्यक्त कर सकते हैं, इसमें आपके लिखने की क्षमता का परीक्षण हो जाता है, इसमें आपके शब्द भंडार का परीक्षण हो जाता है। ये इसके गुण है। दोष क्या है दोस्तों, दोष ये है कि ये क्या होता है, ये केवल ये सृजनात्मक वाला, क्रिएटिव वालों के लिए ज़्यादा उपयोगी होता है, समय की थोड़ी सी ज़्यादा लागत होती है, पन्ने की ज़्यादा लागत होती है, तो इसके थोड़े से दोष हो गए, दोष हो गए। ठीक है, तो ये हो गया निबंधात्मक। वस्तुनिष्ठ मतलब मतलब ऑब्जेक्टिव टेस्ट, ऑब्जेक्टिव मतलब निम्न में से एक सही विकल्प का चुनाव करिए, तो ये क्या है, वस्तुनिष्ठ ऑब्जेक्टिव है। सही गलत का चुनाव करिए, ट्रू और फॉल्स, ये क्या है, वस्तुनिष्ठ है। और क्या है, फिल इन द ब्लैंक्स क्या है, वस्तुनिष्ठ है। अति लघु उत्तरीय क्या है, वस्तुनिष्ठ है। मतलब जो छोटे शब्दों में इस्तेमाल किए जाते हैं वो वस्तुनिष्ठ ऑब्जेक्टिव कहलाते हैं। अध्यापक निर्मित वस्तुनिष्ठ परीक्षणों के विषय में संबंधित छोटे, देखिए छोटे सरल एवं स्पष्ट प्रश्न पूछे जाते हैं जिनका उत्तर निश्चित होता है। यह उत्तर विद्यार्थियों को निश्चित प्रकार में संक्षेप में देना होता है, जैसे कि परिवार शिक्षा का अनौपचारिक स्थान है या नहीं है, तो है भैया है। तो इस प्रकार से आप वस्तुनिष्ठ परीक्षण के बारे में, अब इसके गुण क्या है भैया, इसके गुण ये है कि इसमें मूल्यांकन आसान होता है, परीक्षा आसान होता है, एक बार में ज़्यादा बच्चों की परीक्षाएं लेना संभव होता है। ठीक है, तो इस प्रकार से इसके गुण और आप दोष लिख सकते हैं। अब आइए, अब इसमें हम कुछ और देख लेते हैं इसमें। ठीक है दोस्तों, तो आपने मानकीकृत देखा, मानव अध्यापक देखा, अब आइए वस्तुनिष्ठ देख लिया आपने और ये आपने निबंधात्मक देख लिया। दोस्तों सेमेस्टर परीक्षा प्रणाली और ग्रेडिंग परीक्षा प्रणाली, सेमेस्टर वही ना जो एक साल में दो बार लिया जाता है, लिख लीजिए। ग्रेडिंग मतलब जहाँ पे अंकों के आधार पर ग्रेड में मार्क्स दिया जाता है, grade A, grade B, grade C. ठीक है, तो इन दोनों को आप स्वयं से करिएगा, इसमें थोड़ा सा आप स्वयं से करिए, बहुत आसान है। अब हम बस इसको देख लेते हैं इंपॉर्टेंट प्रश्न को, फिर हम देखेंगे दोस्तों इसके अगले प्रश्न को। तो हम निदानात्मक परीक्षण देखेंगे क्योंकि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, यानी कि डायग्नोस्टिक टेस्ट के बारे में जानेंगे। तो आइए जानते हैं दोस्तों।